Hello friends and welcome back my YouTube channel AR educational hub. तो इस वीडियो में मैं most important topic Jharkhand combined के Counselling को लेकर बात करने वाला हूं। साथ ही साथ मैं बात करने वाला हूं बीएससी nursing एंड paramedical को लेकर। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये डिक्लेयर कर दूं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन है कि सर Counselling कब होगा, कि Counselling इतना डिले क्यों है। तो सबसे पहले देखिए, Counselling में जो टेंडर पास होना था वो टेंडर पास हो चुका है और बाकी सभी परीक्षाओं का जो भी Counselling है वो स्टार्ट हो चुका है। जैसे आप लोग को, आप लोगों ने देखा है पॉलिटेक्निक वगैरह का और भी किसी किसी एग्जाम का, सभी का यहाँ पर Counselling स्टार्ट हो गया है। एक बात मैं आप लोग को बता दूं कि अभी तक कभी भी झारखंड कंबाइंड का एग्जाम अप्रैल के महीने में या मार्च के महीने में नहीं हुआ है, ठीक है, ये बात को ध्यान रखिएगा। यानी इस बार एग्जाम अपने समय से पहले हुआ है। तो अगर आप इस चीज को लेकर परेशान हैं कि सर मेरा कोर्स छूट जाएगा, सर इतना लेट क्यों हो रहा है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप प्रीवियस में चेक कीजिएगा तो कभी भी झारखंड कंबाइंड अप्रैल या मार्च के महीने में नहीं हुआ है, ये हुआ है जस्ट नीट के बाद। तो जाहिर सी बात है कि अगर एग्जाम जून में होता है तो जुलाई में एग्जाम आता है, जुलाई का हाफ के बाद Counselling स्टार्ट होता है और then उसके बाद अगस्त सितंबर से आप लोग का बैच स्टार्ट होता है। ये आप लोग बिल्कुल इस बात से अवगत हो जाइए, चाहे वो कोई भी परीक्षा हो, झारखंड कंबाइंड हो या फिर आपका बीएससी nursing का हो, सभी का प्रोसेस सेम है, ठीक है, सभी का प्रोसेस सेम है, तो उसमें टेंशन नहीं लेना है। एग्जाम डेफिनेटली होकर रहेगी, Counselling डेफिनेटली होकर रहेगा। एक और आप लोगों से मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वैसे स्टूडेंट जो प्रिपेयर करना चाह रहे थे अपने आप को नीट में, जिनका माइंडसेट ये था कि मैं Agriculture कॉलेज में जाने के बाद भी नीट के लिए पढ़ाई करूंगा, या फिर अगर इस बार अच्छा मार्क्स नहीं आया है तो मैं अगले साल के लिए प्रिपेयर करूंगा, तो वैसे बच्चे अपने माइंड को इधर डाइवर्ट ना करके आप इधर फोकस करें। ये मैं सबसे बड़ा सजेशन दूंगा आप लोगों को। आप लोग अगर परेशान हैं कि नहीं क्या होगा क्या होगा, तो ऐसा नहीं है, आपके चिंता करने से ऐसा नहीं है कि कल को Counselling स्टार्ट हो जाएगा। इसमें आपका समय और वक्त सबसे ज्यादा जाया हो रहा है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप पढ़ाई पे फोकस कीजिए। जिनका नीट ही सबसे ज्यादा था तो नीट पे फोकस कीजिए आप। अभी तो और अच्छा है कि आपको समय मिल रहा है पढ़ने को। क्लासेस स्टार्ट होने के बाद आपको जरा सा सांस लेने का भी समय नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो इसलिए अगर अभी जितना समय मिला है उसको यूटिलाइज कीजिए। आप डे बाय डे जो भी नोटिफिकेशन आएगा वो आपको टेलीग्राम हो या फिर Instagram हो या यूट्यूब हो, वो सारे माध्यम से आपको मिल जाने वाला है। तो टेंशन नहीं लेना है इस चीज का। Counselling जस्ट होने वाला है, हो सकता है कि अगस्त में आप लोग का Counselling डेफिनेटली हो जाएगा, तो टेंशन नहीं लेना है। तीसरी बात अगर मैं बात करूं तो स्कोप को लेकर बात चल रहा है कि क्या बाकी सारे कोर्सेज में स्कोप है नहीं है। तो एक बात सबसे पहले मैं बता दूं कि अगर किसी भी फील्ड में स्कोप नहीं होता चाहे वो वेटनरी हो, Agriculture हो, हॉर्टिकल्चर हो, या फिर कोई भी कॉलेज हो, फॉरेस्ट्री हो, ठीक है, या फिशरी हो या डेयरी हो, आप मुझे बताओ, मैंने अभी तक इतने दिनों में अभी तक किसी भी कोर्स में सीट खाली नहीं देखा है। हो सकता है कि फिशरी और डेयरी कॉलेज में कभी कभी सीट वैकेंट रहता है, <clears throat> बट बाकी किसी कॉलेज में मैंने अभी तक सीट वैकेंट नहीं देखा है कि हाँ वहां से दस बच्चे चले गए हों या वहां से पांच बच्चे चले गए हों। अगर जिस जगह पे अगर आप लोगों को लगता है कि प्लेसमेंट नहीं है तो ये गलत थॉट है आपका। एडमिशन सभी जगह होगा, डिपेंड ऑन you, आपका पढ़ाई कैसा है, आपका स्ट्रेटेजी कैसा है, आप किस माइंडसेट के साथ उस कॉलेज में एडमिशन लिए हो। अगर आपका सब कुछ ठीक रहा तो बिल्कुल डेफिनेटली है कि प्लेसमेंट भी मिलेगा आप लोगों को और सब कुछ बढ़िया रहेगा। जैसे कि मैंने बताया है ईयर वाइज, और कभी-कभी कॉलेज का ईयर वाइज भी यहां पर प्लेसमेंट मिलता है, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान रखिए। अगर आप सोच रहे हैं कि सभी को प्लेसमेंट मिल जाएगा Agriculture में, जितने भी बच्चे हैं सभी कॉलेज को मिल जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। गिन चुनकर पांच से छह लोग को, सात लोग को प्लेसमेंट मिलता है, वो भी डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वक्त को जाया मत कीजिए आप। ये प्रीसियस टाइम जो आपको मिला है नीट के लिए या नेक्स्ट ईयर के प्रिपरेशन के लिए, मैंने बहुतों को कहा है कि इस बार अगर आपको कोई वैसा कॉलेज मिल जाता है जो आपको पसंद नहीं है तो आप अगले साल के लिए प्रिपेयर करो, इस साल एडमिशन ले लो, अगले साल के लिए प्रिपेयर करो और बिरसा Agriculture आ जाओ, ठीक है। ये भी ऑप्शन आपके पास है। तो बिल्कुल आप फोकस कीजिए पढ़ाई पर, ना कि आप जो भी नोटिफिकेशन आ रहा है उस पर। ऐसा नहीं है कल नोटिफिकेशन रिलीज होगा और डेट खत्म हो जाएगा Counselling का, ऐसा नहीं है। और एडमिशन होगा, टेंशन नहीं लेना है, Counselling डेफिनेटली होगा। आप अपडेट के लिए बने रहिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए, टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लीजिए AR EDUCATIONAL HUB का, और वहां सारे अपडेट आपको मिलते रहेगा, ठीक है। I hope आप मेरी बातों को बहुत बेहतरीन तरीके से समझ रहे होंगे, ठीक है। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।